Hello students, study medium channel में आपका स्वागत है। जो लोग BSc nursing and paramedical entrance exam का तैयारी कर रहे हैं उनके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें पिछले 10 सालों के सारे क्वेश्चंस को कलेक्ट किया गया जो आपके एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इतना अगर कर ले तो इससे बाहर नहीं पूछेगा। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा बिना स्किप किए, और पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
पहला क्वेश्चन से निम्न में से कौन एक तना है? ऑप्शन है आलू, ऑप्शन बी गाजर, ऑप्शन सी शकरकंद एंड ऑप्शन डी मूली। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है आलू। आलू एक तना है होता है, ठीक है। गाजर, शकरकंद, मूली ये जड़ के उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन से पत्ता गोभी खाद्य पदार्थ का संग्रह कहाँ करता है? पत्ता गोभी जो होता है वो अपने भोज्य पदार्थ को कहाँ संग्रहित करता है? ऑप्शन है पत्तों में, ऑप्शन बी फल में, ऑप्शन सी जड़ में एंड ऑप्शन डी पत्तियाँ में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी पत्तियाँ में, ठीक है। पत्ता गोभी जो होती है अपने भोजन का संचय अपने पत्तियों के बीच में दबा के रखते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन से आलू भूमिगत रूपांतरित तना होता है जिसे कहा जाता है ऑप्शन ए शल्ककंद, ऑप्शन बी घनकंद, ऑप्शन सी प्रकंद एंड ऑप्शन डी कंद। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी कंद। ये कंद ग्रुप में आते हैं, ठीक है, आलू। नेक्स्ट क्वेश्चन से निम्नलिखित में से क्या तने का रूपांतरित नहीं है? प्याज का बल्ब, अरबी का घनकंद, शकरकंद का कंद या फिर आलू का कंद। तो आपको पता होगा आलू का कंद तो होता ही है, अरबी का घनकंद भी होता है और प्याज का बल्क भी होता है। तो शकरकंद का जो कंद होता है ना, ये तने का रूपांतरण नहीं है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा तना है? शलजम, अदरक, गाजर या शकरकंद। तो करेक्ट आंसर is अदरक। अदरक जो है ना वो तना है, ठीक है। शलजम, गाजर, शकरकंद जड़ होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से प्याज के खाद्य भाग कौन से हैं? पत्ता, जड़, तना या फिर पुष्प। तो प्याज के जो खाद्य भाग होते हैं वो हमारा तना होता है। प्याज तना का रूपांतरण होता है और हम लोग तना ही खाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से निम्नलिखित में से कौन सा रूपांतरित तना है? गाजर, शकरकंद, नारियल या फिर आलू। Correct answer is option D आलू। आलू जो होती है वो रूपांतरित तना होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन से निम्न में से किसकी पत्ती में पर्णदल प्राय न्यूनीकृत होता है? ऑप्शन ए जलोद्भिद, ऑप्शन बी समोद्भिद, ऑप्शन सी ऊपरी रोही एंड ऑप्शन डी शुष्कोद्भिद। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी शुष्कोद्भिद। जो शुष्कोद्भिद होती है जिसमें पानी की कमी पाई जाती है उसमें जो पत्तियां होती है वो पर्णदल प्राय न्यूनीकृत होती है, उसमें पर्णदल बहुत ही कम पाया जाता है। और कभी कभी पत्तियां जो होती है ना वो सूल का रूप ले लेती है, कांटे का रूप ले लेती है, जिसे हम लोग कैक्टस के रूप में देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से कैक्टस में सूल किसका रूपांतरण है? वही क्वेश्चन आ गया। तो जो कैक्टस का जो सूल होता है ना, वो जो कांटे होते हैं वो किससे बने होते हैं? तो वो हमारा पत्तियों का ही रूपांतरण होता है, ठीक है। पत्ती से ही कांटों का फॉर्मेशन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन से पुष्पों का अध्ययन क्या कहलाता है? एंथ्रोलॉजी, एग्रेस्ट्रोलॉजी, फिनोलॉजी या फिर पॉलिनोलॉजी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है एंथ्रोलॉजी।
नेक्स्ट क्वेश्चन से वे पौधे जिनमें कुंभी पुष्प नहीं बनते वे क्या कहलाते हैं? आर्किड्स, जिम्नोस्पर्म, क्रिप्टोगैम्स या फिर एंजियोस्पर्म। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी क्रिप्टोगैम्स, ठीक है। वे पौधे जिनमें कभी पुष्प बनते ही नहीं है, कभी भी फूल नहीं बनता, वो क्रिप्टोगैम्स के अंतर्गत आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन से पुष्प जो पूर्ण रूप में पाया जाएगा उसे क्या कहेगा? मतलब अगर कोई पुष्प पूर्ण कहलाएगा कब? ऑप्शन है पुमंग एवं जायंग पाया जाएगा तब, ऑप्शन बी बाह्य दल एवं दल होएगा, ऑप्शन सी सभी चारों चक्र होगा एंड ऑप्शन ए दल, पुमंग और जायंग सभी होंगे। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सभी चारों चक्र होंगे, ठीक है। सभी चारों चक्र होगा तो ही कोई पुष्प को पूर्ण पुष्प माना जाता है, ठीक है। अगर इनमें से मान लो पुमंग और जायंग है, बाह्य दल वगैरह नहीं है, तो अभी उसे पूर्ण पुष्प नहीं बोला जाए, क्योंकि उसको पॉलिनेशन के लिए दूसरों का हेल्प लेना पड़ता है। तो एक पुष्प में सब कुछ अगर अवेलेबल हो तो वो पूर्ण पुष्प कहलाएगा और पॉलिनेशन भी उसका खुद ही खुद से हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन से पुष्प के जनन चक्र हैं। ऑप्शन है पुमंग एवं जायांग, ऑप्शन बी बाह्य दलपुंज एवं दलपुंज, ऑप्शन सी दलपुंज एवं पुमंग एंड ऑप्शन डी बाह्य दलपुंज एवं जायांग। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है पुमंग एवं जायांग, ठीक है। ये हो गया मेल, ये हो गया फीमेल, ओके। तो पुष्प के जनन चक्र दोनों ही होते हैं, पुमंग एवं जायांग। नेक्स्ट क्वेश्चन से निम्न में से कौन सा उभयलिंगी फूल के बारे में सही है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। उनमें केवल अंडप होता है, ऑप्शन बी उनमें पुंकेसर एवं अंडाशय दोनों होते हैं, ऑप्शन सी उनमें केवल पुंकेसर होते हैं एंड ऑप्शन डी उनमें या तो पुंकेसर या तो अंडप होता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी उनमें पुंकेसर और अंडे दोनों होते हैं, ठीक है, जो उभयलिंगी फूल होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से कुरिंजी के पुष्प जो होते हैं वो 12 साल में एक बार खिलते हैं, इसका रीज़न क्या है? ऑप्शन है प्रकाश अवधि, ऑप्शन बी अदीप्त अवधि, ऑप्शन सी फ्लोरिजन स्राव एंड ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी फ्लोरिजन स्राव, मतलब फूल को खिलाने वाला जो स्राव होता है वो बहुत ही लेट आती है, 12 साल में एक बार वो स्राव होती है, इसलिए फूल 12 साल में एक बार खिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है संसार का सबसे छोटा पुष्प कौन सा है? रेफ्लेक्सिया, कमल, गुलाब या फिर वुल्फिया। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी वुल्फिया, ये संसार का सबसे छोटा फूल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन से फूल गोभी में पौधों का उपयोगी भाग कौन सा है? भूमिगत डंक, जड़, ताज़ा पुष्प समूह या फिर पत्ते। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी ताज़ा पुष्प समूह। फूल गोभी में जो ताज़ा पुष्प समूह होता है वही उपयोगी भाग होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन से निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा पुष्प है? कमल, सूर्यमुखी, रेफ्लेसिया या फिर ग्लोरी लिली। तो correct answer is option C rafflesia. ये जो होते हैं सबसे बड़ा फूल होता है, सूरजमुखी से भी बड़ा होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवन चक्र की दृष्टि से पौधों का सबसे महत्वपूर्ण अंग कौन सा है? अगर एक पौधे का सबसे महत्वपूर्ण अंग बोला जाए तो वो कौन सा है? फूल, पत्ती, तना या फिर जड़? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन है फूल, क्योंकि फूल जो होते हैं वो जनन अंग होते हैं और उसी से पौधे में फल का विकास होता है, एक पौधे से दूसरे पौधे का विकास होता है, बीज का निर्माण होता है और जो फूलों का प्रजाति वो आगे बढ़ता है, तो फूल की वजह से, ठीक है। फूल नहीं होगा तो कुछ भी नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से, परागकोश से वार्तिकाग्र तक पराग का स्थानांतरण क्या कहलाता है? पुष्पन, परागण, निषेचन या फिर अंकुरन? तो इसी को बोला जाता है परागण, ठीक है, पॉलिनेशन इसी को बोला जाता है। ये बहुत तरीके से होता है, एक सेल्फ पॉलिनेशन हो जाता है जो खुद ही खुद में हो जाता है, और फिर एक एक्सटर्नल सोर्स के द्वारा होता है जिसमें हवा का इस्तेमाल होता है या फिर बहुत सारे लोगों का इस्तेमाल होता है, जैसे कि, अ, मकड़ी का हो गया, कीट का हो गया, इंसेक्ट का हो गया, बर्ड्स का हो गया, चमगादड़ का हो गया, स्नैक्स का हो गया और घोंघे का हो गया, स्नेल, तो सब मिल के ये पॉलिनेशन करते हैं, ठीक है। तो वो पूरा डिटेल्स आपको मैं किसी वीडियो में आपको बता दूंगा कि किसके द्वारा कैसा पॉलिनेशन होता है और उसको क्या कहा जाता है, एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। चलिए फिर
वीडियो यहीं तक है, अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिएगा और सारे पार्ट देखना हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा और चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.